नमस्कार, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे cgpsc peon भर्ती परीक्षा 25 सितंबर 2022 को पूछे गए गणित के प्रश्नों के बारे में। निम्न में से कौन सा ऋण चार बटे सात के समतुल्य नहीं है? तो ऋण चार बटे सात में अंश और हर में तीन तीन का गुना करेंगे तो ये आएगा चार तिया बारह और सात तिया इक्कीस, मतलब ये ऑप्शन ए ऋण बारह बटे इक्कीस के समतुल्य है। इसी तरह से ऋण चार बटे सात में अंश और हर में पाँच पाँच का गुना करेंगे तो हो जाएगा चार पंचे बीस और सात पंचे पैंतीस, तो ये भी ऋण बीस बटे पैंतीस के बराबर है। ऋण चार बटे सात में यदि हम अंश और हर में सात सात का गुना करेंगे तो हो जाएगा सात चौक अट्ठाईस और सात सात उनचास, तो ये भी ऋण अट्ठाईस बटे उनचास के समतुल्य है। लेकिन ऋण चार बटे सात ऋण आठ बटे अट्ठाईस के समतुल्य नहीं है। इस तरह से इसका सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी ऋण आठ बटे अट्ठाईस। अगला प्रश्न है, निम्न में से सबसे छोटा कौन सा है? ऋण चार बटे पंद्रह को हम लिख सकते हैं ऋण शून्य दशमलव दो छः छः के बराबर, क्योंकि चार को पंद्रह से भाग देंगे तो ये हो जाएगा शून्य दशमलव दो छः छः के बराबर। इसी तरह से ऋण तीन बटे दस को हम लिख सकते हैं ऋण शून्य दशमलव तीन, ऋण ग्यारह बटे तीस को लिख सकते हैं हम ऋण शून्य दशमलव तीन छः छः और ऋण दो बटे पाँच को हम लिख सकते हैं ऋण शून्य दशमलव चार। इस तरह से दिए गए में सबसे छोटा है वो है ऋण शून्य दशमलव चार, जो कि ऑप्शन डी ऋण दो बटे पाँच के बराबर है। इस तरह से इस दिए गए ऑप्शन में सबसे छोटा है वो है ऑप्शन डी ऋण दो बटे पाँच। अगला प्रश्न है, ऋण अट्ठारह गुना ऋण एक धन चौदह भाग सात बराबर होगा। तो प्रश्न में लिखा है ऋण अट्ठारह गुना ऋण एक धन चौदह भागित सात, तो ऋण अट्ठारह गुणित ऋण एक करेंगे तो हो जाएगा अट्ठारह और चौदह को सात से भाग देंगे तो हो जाएगा सात दूनी चौदह और अट्ठारह और दो को जोड़ेंगे तो हो जाएगा बीस। इस तरह से इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन डी बीस। अगला प्रश्न है, सैंतीस रुपये प्रति किलोग्राम की दर से साढ़े आठ किलोग्राम शक्कर का मूल्य होगा। प्रश्न में दिया है एक किलोग्राम शक्कर का मूल्य है सैंतीस रुपये, तो इस तरह से आठ किलोग्राम शक्कर का मूल्य हो जाएगा आठ गुनी सैंतीस बराबर दो सौ छियानवे रुपये। अब प्रश्न में पूछा है साढ़े आठ किलोग्राम, एक किलोग्राम का है सैंतीस रुपये तो आधा किलोग्राम का हो जाएगा अठारह दशमलव पाँच मतलब साढ़े अट्ठारह रुपये। इस तरह से साढ़े आठ किलोग्राम शक्कर का मूल्य होगा वो दो सौ छियानवे धन अठारह दशमलव पाँच, तो दो सौ छियानवे में अठारह दशमलव पाँच जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा तीन सौ चौदह दशमलव पाँच रुपये के बराबर। इस तरह से साढ़े आठ किलोग्राम शक्कर का मूल्य है वो है ऑप्शन ए तीन सौ चौदह दशमलव पाँच रुपये। अगला प्रश्न है, एक व्यक्ति प्रति माह अपने वेतन का बारह प्रतिशत बचाता है, यदि उसका वेतन ढाई हजार रुपये है तो उसका प्रति माह खर्च होगा। तो प्रश्न में दिया है वह अपने वेतन का बारह प्रतिशत बचाता है और पूछा है प्रति माह खर्च कितना होगा। जब बारह प्रतिशत बचाता है तो खर्च हो जाएगा सौ में बारह घटाएंगे तो अट्ठासी प्रतिशत के बराबर। इस तरह से हम पच्चीस सौ का अगर अट्ठासी प्रतिशत निकाल लें तो उसका प्रति माह खर्च निकल जाएगा। इस तरह से ढाई हज़ार का अट्ठासी प्रतिशत बराबर हो जाएगा, तो इसे इस तरह से और लिख सकते हैं ढाई हज़ार गुणित अट्ठासी बटे सौ, ये एक शून्य एक शून्य और ये एक शून्य एक शून्य कट गया। पच्चीस गुणित अट्ठासी करेंगे तो ये होगा बाईस सौ के बराबर। इस तरह से इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बाईस सौ रुपये। अगला प्रश्न है।
एक त्रिभुज के दो कोण 48 डिग्री तथा 73 डिग्री है, तब त्रिभुज का तीसरा कोण है। मान लेते हैं त्रिभुज का तीसरा कोण एक्स है और हमें पता है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री के बराबर होता है, तो ये हो जाएगा 48 डिग्री प्लस तिहत्तर डिग्री प्लस एक्स बराबर 180 डिग्री के बराबर। ये 48 और तिहत्तर इस साइड जाएगा तो माइनस में जाएगा, इस तरह से एक्स बराबर होगा 180 माइनस अड़तालीस माइनस तिहत्तर। एक सौ अस्सी में अड़तालीस और तिहत्तर को घटाएंगे तो ये एक सौ बारह हज़ार उनसठ डिग्री के बराबर। इस तरह से तीसरा कोण है वो है ऑप्शन डी उनसठ डिग्री। ए तथा बी के बीच 20 मिठाई दो अनुपात तीन के अनुपात में बांटी गई, तब बी को कितनी मिठाई मिलेगी? प्रश्न में दिया है ए तथा बी के बीच 20 मिठाई को दो अनुपात तीन के अनुपात में बांटा गया, मतलब तीन और दो पाँच अनुपात बराबर बीस, तो एक अनुपात बराबर हो जाएगा बीस को पाँच से भाग देंगे तो ये एक अनुपात बराबर पाँच चौके बीस, तो एक अनुपात बराबर चार। पूछा है प्रश्न में बी को कितनी मिठाई मिलेगी, तो बी का अनुपात कितना है तीन, एक अनुपात बराबर चार है तो तीन अनुपात बराबर हो जाएगा चार तिया बारह। इस तरह से बी को बारह मिठाई मिलेगी जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। अगला प्रश्न है एक्स की घात दो ऋण पाँच एक्स धन छः का एक्स बराबर तीन पर मान होगा। प्रश्न में दिया है एक्स बराबर तीन और एक्स घात दो ऋण पाँच एक्स धन छः में एक्स बराबर तीन रखने पर इसका मान कितना होगा ये पूछा है। तो एक्स की जगह तीन रख देंगे तो ये हो जाएगा तीन की घात दो ऋण पाँच गुना तीन धन छः, तो ये जाएगा तीन तीन नौ और पाँच तिया पंद्रह, नौ और छः को जोड़ेंगे तो हो जाएगा पंद्रह और पंद्रह में पंद्रह घटाएंगे तो बचेगा जीरो। इस तरह से इसका सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए जीरो। अगला प्रश्न है एक स्कूटर का मूल्य चालीस हजार रुपये है, इस वर्ष उसके मूल्य में बीस प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है, तब स्कूटर का वर्तमान मूल्य क्या होगा? प्रश्न में दिया है एक स्कूटर का मूल्य चालीस हजार रुपये है और इस वर्ष उसके मूल्य में बीस प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है और पूछा है तब स्कूटर का वर्तमान मूल्य क्या होगा। तो चालीस हजार का बीस प्रतिशत वृद्धि करेंगे तो ये एक सौ बीस प्रतिशत निकाल लेंगे चालीस हजार का, तो वर्तमान मूल्य निकल कर आ जाएगा। इस तरह से चालीस हजार का एक सौ बीस प्रतिशत, तो इसे इस तरह से और लिख सकते हैं चालीस हजार गुना एक सौ बीस बटे सौ, ये एक शून्य एक शून्य एक शून्य और एक शून्य कट गया, ये हो जाएगा बारह चौक अड़तालीस, मतलब अड़तालीस हजार के बराबर। इस तरह से स्कूटर का वर्तमान मूल्य है वह है ऑप्शन सी अड़तालीस हजार रुपये के बराबर। अगला प्रश्न है ऋण तीन के घात दो गुना ऋण तीन की घात तीन का मान होगा। प्रश्न में दिया है ऋण तीन की घात दो गुना ऋण तीन की घात तीन, तो ऋण तीन की घात दो करेंगे तीन त्रिक नौ और ऋण तीन की घात तीन करेंगे तीन त्रिक नौ, नौ तिया सत्ताईस, घात तीन है तो ये ऋणात्मक हो जाएगा। इस तरह से नौ गुना ऋण सत्ताईस और नौ गुणित सत्ताईस करेंगे तो हो जाएगा ऋण दो सौ तिरालीस के बराबर। इस तरह से इसका सही उत्तर है वह है ऑप्शन डी ऋण दो सौ तिरालीस। अगला प्रश्न है मोहन की तनख्वाह में दस प्रतिशत वृद्धि हो जाती है और उसकी नई तनख्वाह तेरह हजार दो सौ रुपये है, मोहन की वास्तविक तनख्वाह होगी।
तो प्रश्न में दिया है, मोहन की तनख्वाह में 10 प्रतिशत वृद्धि हो जाती है और उसकी नई तनख्वाह है वो तेरह हज़ार दो सौ रुपये, मतलब ये तेरह हज़ार दो सौ रुपये है वो एक सौ दस प्रतिशत के बराबर है। तो एक सौ दस प्रतिशत बराबर तेरह हज़ार दो सौ रुपये। अब पूछा है मोहन की वास्तविक तनख्वाह कितनी होगी, तो एक सौ दस प्रतिशत बराबर तेरह हज़ार दो सौ रुपये, हमें निकालना कितना है सौ प्रतिशत, मतलब वास्तविक तनख्वाह। तो ये सौ प्रतिशत बराबर हो जाएगा तेरह हज़ार दो सौ गुणित सौ बटे एक सौ दस, एक शून्य एक शून्य कट गया और इतना को जब सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ प्रतिशत बराबर बारह हज़ार रुपये, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। अगला प्रश्न है, राम के पास चार हज़ार दो सौ पचास रुपये है, उसने बीस प्रतिशत खर्च कर दिए तो उसके पास कितने रुपये बचेंगे। प्रश्न में दिया है राम के पास चार हज़ार दो सौ पचास रुपये है और उसने बीस प्रतिशत खर्च कर दिए तो उसके पास बचेगा कितना, अस्सी प्रतिशत। तो चार हज़ार दो सौ पचास का अस्सी प्रतिशत होगा, इसे इस तरह से और लिखेंगे तो चार हज़ार दो सौ पचास गुना अस्सी बटे सौ, ये एक शून्य एक शून्य एक शून्य और एक शून्य कट गया और चार सौ पच्चीस गुना आठ करेंगे तो ये बराबर होगा तीन हज़ार चार सौ के बराबर। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए चौंतीस सौ रुपया। अगला प्रश्न है, एक मशीन छः घंटे में दूध की 840 बोतलों को भरती है तो चार घंटे में कितनी बोतलें भरेंगी। तो प्रश्न में दिया है एक मशीन छः घंटे में 840 बोतलें भरती है और पूछा है तो चार घंटे में कितनी बोतलें भरेंगी। जब छः घंटे में 840 बोतलें भरती है तो चार घंटे में भरेगी 840 गुणित चार बटे छः। तो इसको हल करेंगे तो ये हो जाएगा चार घंटे में 560 बोतलें भरेंगी, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। अगला प्रश्न है, वर्ग की एक भुजा की लंबाई टू ए प्लस बी मीटर है तो उसकी परिधि का मान होगा। तो मान लेते हैं एक वर्ग है उसकी एक भुजा की लंबाई दिया गया है टू ए प्लस बी और पूछा है उसकी परिधि का मान कितना होगा। तो चारों भुजाओं को योग को परिधि बोलते हैं और एक भुजा दिया है टू ए प्लस बी, तो चार भुजा का हो जाएगा वर्ग की परिधि बराबर चार गुणे टू ए प्लस बी, तो चार दूनी आठ ए प्लस चार बी। इस तरह से वर्ग की परिधि है वो है आठ ए प्लस चार बी, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। अगला प्रश्न है, एक ट्रक 20 मिनट में 16 किलोमीटर की दूरी तय करता है, यदि उसकी गति समान है तो वह 4 घंटे में कितनी दूरी तय करेगा। तो प्रश्न में दिया है एक ट्रक 20 मिनट में 16 किलोमीटर की दूरी तय करता है, तो एक घंटे का निकाल लेंगे, एक घंटे में 60 मिनट होता है तो ये हो जाएगा बीस तिया साठ और सोलह तिया अड़तालीस, तो 60 मिनट मतलब एक घंटे में 48 किलोमीटर की दूरी तय करता है। अब प्रश्न में पूछा है चार घंटे में कितनी दूरी तय करेगा। जब एक घंटे में 48 किलोमीटर की दूरी तय करता है तो चार घंटे में तो अड़तालीस गुनी चार करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ बयानवे किलोमीटर। इस तरह से वह चार घंटे में एक सौ बयानवे किलोमीटर की दूरी तय करेगा, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। अगला प्रश्न है।
यदि पाँच एक्स धन तीन बराबर तीन एक्स धन सात तब एक्स का मान होगा। प्रश्न में दिया है पाँच एक्स धन तीन बराबर तीन एक्स धन सात, तो तीन एक्स को इस साइड लाएंगे और तीन को इस साइड लाएंगे तो ये हो जाएगा पाँच एक्स ऋण तीन बराबर सात ऋण तीन। पाँच एक्स में तीन एक्स घटाएंगे तो बचेगा दो एक्स और सात में तीन घटाएंगे तो बचेगा चार। इस तरह से दो एक्स बराबर चार और चार को दो से भाग देंगे तो हो जाएगा दो दूनी चार, मतलब एक्स बराबर दो, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। अगला प्रश्न है एक बटे दो की घात दो पूरे की घात चार का मान होगा। देखिए यहाँ पास देखिए एक बटे दो की घात दो को हम लिख सकते हैं एक बटे दो पूरे की घात दो के रूप में। इस तरह से ये एक बटे दो की घात दो पूरे की घात चार को हम लिख सकते हैं एक बटे दो पूरे की घात दो गुनी चार के रूप में। ये दो गुनी चार हो जाएगा तो ये चार दूनी आठ। इस तरह से एक बटे दो पूरे की घात आठ, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। अगला प्रश्न है सात सौ उनतीस के वर्गमूल वर्गमूल सात सौ उनतीस का मान होगा। तो वर्गमूल सात सौ उनतीस का मान होगा, सात सौ उनतीस को हम लिख सकते हैं सत्ताईस गुना सत्ताईस के रूप में। इस तरह से ये हो जाएगा सत्ताईस, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। वर्गमूल सात सौ उनतीस का मान होगा सत्ताईस। अगला प्रश्न है तीन बटे सात धन पाँच बटे छः का मान होगा। प्रश्न में पूछा है तीन बटे सात धन पाँच बटे छः का मान कितना होगा। तो इसे हम लिख सकते हैं ये हो जाएगा छः त्रिक अट्ठारह और सात पंचे पैंतीस और सात गुनी छः, तो अट्ठारह में पैंतीस जोड़ेंगे तो यह तिरपन और सात छः का बयालीस। इस तरह से तीन बटे सात धन पाँच बटे छः का मान होगा तिरपन बटे बयालीस, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। अगला प्रश्न है दो संख्याओं का अंतर तीन तथा इनके वर्गों का अंतर पैंतालीस है, इनमें से छोटी संख्या है। मान लेते हैं दो संख्या एक्स और वाई है। प्रश्न में दिया है दो संख्या मतलब एक्स और वाई का अंतर एक्स ऋण वाई बराबर तीन है तथा इनके वर्गों का अंतर पैंतालीस है, मतलब एक्स का वर्ग ऋण वाई का वर्ग बराबर पैंतालीस। देखिए एक्स का वर्ग ऋण वाई का वर्ग ये A square minus B square के फार्मूला के रूप में है और A square minus B square बराबर होता है A plus B into A minus B के रूप में। तो हम एक्स का वर्ग ऋण वाई का वर्ग को लिख सकते हैं हम एक्स धन वाई गुना एक्स ऋण वाई बराबर पैंतालीस के रूप में। एक्स ऋण वाई बराबर तीन यहाँ पास है तो एक्स ऋण वाई की जगह रख देंगे तीन, तो ये हो जाएगा एक्स धन वाई गुना तीन बराबर पैंतालीस। ये तीन इस साइड जाएगा भागित में तो हो जाएगा पैंतालीस को तीन से भाग देंगे तो हो जाएगा पंद्रह तिया पैंतालीस, तो एक्स प्लस वाई बराबर पंद्रह। जब एक्स प्लस वाई बराबर पंद्रह और यहाँ पर देखिए एक्स ऋण वाई बराबर तीन है तो इन दोनों समीकरण को जोड़ देंगे तो एक्स ऋण वाई बराबर तीन बराबर एक्स धन वाई बराबर पंद्रह, यहाँ पास निकाले हैं, इन दोनों को जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा दो एक्स और ये वाई ये वाई कट गया तो और तीन और पंद्रह को जोड़ेंगे तो ये अट्ठारह। इस तरह से दो एक्स बराबर अट्ठारह तो एक्स बराबर हो जाएगा नौ। यहाँ पर से एक्स प्लस वाई बराबर पंद्रह निकाले हैं और एक्स बराबर नौ तो वाई बराबर हो जाएगा पंद्रह ऋण नौ, इस तरह से वाई बराबर छः। अब प्रश्न में पूछा है इनमें से छोटी संख्या कितनी है, तो एक संख्या है नौ और दूसरी संख्या है छः, तो दोनों में छोटी कौन सी है, वह है ऑप्शन सी छः। अगला प्रश्न है यदि समुच्चय ए बराबर चार पाँच छः सात आठ तथा बी बराबर पाँच सात नौ ग्यारह है, तब ए ऋण बी बराबर कितना होगा? तो प्रश्न में दिया है ए बराबर चार पाँच छः सात आठ और बी बराबर पाँच सात नौ ग्यारह और पूछा है ए ऋण बी कितना होगा। तो ए ऋण बी मतलब हमें ए के उस अवयव के मान को लिखना है जो बी में नहीं है। तो देखिए चार वो बी में नहीं है तो यहाँ पर चार लिखेंगे, पाँच बी में भी है तो इसको नहीं लिखेंगे, छः बी में नहीं है तो यहाँ पर छः लिखेंगे, सात बी में है तो इसको नहीं लिखेंगे, आठ बी में नहीं है तो यह इसको लिखेंगे। इस तरह से ए ऋण बी बराबर होगा चार छः आठ, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। अगला प्रश्न है, निम्न चित्र में y का मान है, ये चित्र दिया गया है ए बी सी डी और यहाँ इतना का मान है x, इतना का मान है 150 डिग्री माइनस एक्स और इतना का मान है y। अब प्रश्न पूछा है y का मान कितना है, तो यहाँ से यहाँ तक का मान होता है 100, मतलब ए से लेकर डी का मान होगा वो 180 डिग्री के बराबर। तो इन सब कोनों को जोड़ देंगे तो बराबर कितना होगा 180 डिग्री के। तो y धन 150 ऋण x धन x बराबर 180 डिग्री बराबर होगा। तो x और ये x cut गया और ये 150 इस साइड चले जाएगा तो y बराबर हो जाएगा 180 डिग्री माइनस 150, 180 में 150 घटाएंगे तो बचेगा 30। इस तरह से y का मान है 30 डिग्री, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। अगला प्रश्न है, ऋण तीन बटे सोलह में निम्न में से क्या जोड़ने पर ग्यारह बटे चौबीस प्राप्त होगा? तो मान लेते हैं ऋण तीन बटे सोलह में एक से जोड़ने पर ग्यारह बटे चौबीस प्राप्त होगा। तो इसे इस तरह से लिख देते हैं, ऋण तीन बटे सोलह में एक से जोड़ने पर ग्यारह बटे चौबीस होगा। तो एक से बराबर हो जाएगा, ये इस साइड चला जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो एक से बराबर ग्यारह बटे चौबीस धन तीन बटे सोलह, चौबीस और सोलह का लघुत्तम समापन होगा अड़तालीस, तो ये हो जाएगा एक से बराबर ग्यारह गुणित दो धन तीन गुणित तीन बटे अड़तालीस, ग्यारह दूनी बाईस और तीन त्रिक नौ, तो एक से बराबर हो जाएगा बाईस धन नौ बटे अड़तालीस, बाईस में नौ जोड़ेंगे तो हो जाएगा इकतीस, इस तरह से एक से बराबर होगा इकतीस बटे अड़तालीस, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। अगला प्रश्न है, निम्न चित्र में कोण बी ए सी बराबर नब्बे डिग्री, ए सी बराबर चार सौ मीटर, ए बी बराबर तीन सौ मीटर है, तब बी सी की लंबाई है। प्रश्न में दिया है कोण बी ए सी नब्बे डिग्री, मतलब ये एक समकोण त्रिभुज है, ए सी चार सौ मीटर, ए बी तीन सौ मीटर है, तब बी सी की लंबाई है। तो ये एक समकोण त्रिभुज है। अब प्रश्न पूछा है बी सी मतलब कर्ण की लंबाई, और समकोण त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे तो ये हो जाएगा कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग। यहाँ कर्ण है बी सी जिसकी लंबाई हमें ज्ञात करना है, लंब है ए सी चार सौ मीटर और आधार है ए बी तीन सौ मीटर, मान रख देंगे तो ये हो जाएगा बी सी का वर्ग बराबर चार सौ का वर्ग धन तीन सौ का वर्ग, चार सौ का वर्ग करेंगे तो है चार चौक सोलह मतलब एक लाख साठ हज़ार, और तीन सौ का वर्ग करेंगे तो ये नब्बे हज़ार के बराबर, एक लाख साठ हज़ार में नब्बे हज़ार के जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा दो लाख पचास हज़ार के बराबर, और दो लाख पचास हज़ार है वो पाँच सौ का वर्ग है, मतलब बी सी बराबर पाँच सौ मीटर, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। अगला प्रश्न है।
शून्य दशमलव तीन का गुणन प्रतिलोम क्या होगा? तो शून्य दशमलव तीन को हम लिख सकते हैं तीन बटे दस के रूप में और इसका प्रतिलोम होगा दस बटे तीन। इस तरह से शून्य दशमलव तीन का गुणन प्रतिलोम होगा ऑप्शन डी दस बटे तीन। Thanks for watching. जय हिंद।